एक टीनेजर को अपने ग्रैंड फादर के हाँ उसके मर्जी के खिलाफ रहने के लिए छोड़ दिया जाता है यह बहुत ही मिस्ट्रियस था और इनकी फैमिली के बहुत सारे सिक्रेट से इस टीनेजर को स्लोली स्लोली पता चलते हैं इस मूवी के जो ट्विस्ट है और जो टन्स आते हैं इस वज़य से इस मूवी के बारे में आपको में जादा कुछ बता नहीं सकता मुझे परसनली यह मूवी बहुत ही अच्छे लगे क्योंकि अलग टाइप का हॉरर था और बीना किसी दिरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते हैं मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हो कि अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन कैरेटर जिसका नहां में चांस एक किसी से बात कर रही है चांस कहती है मुझे लगा था कि मैं इस फैमिली का पार्ट बनूँगी इसलिए मैंने सब कुछ किया अब उसने क्या किया था या हमें अब पता चलेगा जिस फैमिली के यहाँ बात हो रही थी इस फैमिली का नाम है सिंकलियर यह जरा पास्ट की बात है चांस अपने स्कूल के एक पार्टी में थी वहाँ पर एक लड़की ने उसे बहुत ज़ादा गुसा दिलाया वो उसे बहुत मारती है और इसी वज़े से उसे हमें नेक सीन में प्रिंसिपल के पास दिखाया जाता है फिर चांस के पैरेंट्स को भी बुलाया गया चांस की मदर उसे जादा कुछ भी नहीं बोलती उसे कहती है तुमें सिर्फ वन डे का सस्पेंशन मिला यह बहुत यह अजीब बात है एक्च्वल में प्रिंसिपल ने चांस के ग्रेंट्फादर को कॉल किया था ग्रेंट्फादर यह बहुत ही इंफ्लुएंशल आदमी है इसी वज़े से शायद हुआ होगा आज चांस के पैरेंट्स को फिर से मिटिंग के लिए उसके ग्रेंट्फादर के पास जाना पड़ेगा थोड़े दिनों पहले उसका बड़े था जिस पर उसकी एंट आनी पाई एंट का नाम है एप्रिल वो उसे एक गिफ्ट भेजती है जो एक चाकू है यह बहुत ही अजीब था तो चांस की मदर उससे चाको ले ले लेती है चांस को एक सिस्टर है तो मदर कहकर जाती है कि इसका अच्छा सा खयाल रखना रात में हम चांस को प्लड ट्रांस्प्यूशन करता हुआ देख सकते है पर यह अजीब तरीके से हो रहा है यह भेंस में से नहीं है तो डारेकली फलेश में डाला गया है अगले दिन चांस की मदर वापस ने आई क्योंकि उसका काम और भी बढ़ गया वो जब स्कूल जाती है तो जिस लड़की को उसने मारा था इसे फिर से उसकी बात होती है यह लड़की कहती है मैं तुम्हारी फैमिली को बरबात कर दूँगे तुम सिर्फ देखती रहना चांस ने कहा अगर और भी तुमने कुछ कहा तो फिर से मैं तुम्हें मारूंगे लड़की सुनी नहीं और चांस उसे फिर से बहुत मारती है फिर से प्रिंसिपल का कॉल चांस के पैरेंट्स को गया नेक सिन में हम देखते हैं चांस के पैरेंट्स चांस के ग्रैंट फादर के साथ है ग्रैंट फादर का नाम ऑगस्ट है इस मुवी में सिंग्लेर फैमिली के जो भी सब मेंबर से इनके नाम मन से स्टार्ट होते हैं चांस की मदर का नाम है जून जून अपने फादर अगस से कहती है कि आज काल हमारी सब की कंडिशन बहुत ही खराब है जुन के ब्रदर और सिस्टर्स है गहती है कि वो भी बहुती वीक लोगों पर प्रे कर रहे है अब इस information से हमें पता चलता है कि ये वेंपायर की family है हमें previous scene में दिखाया गया था कि चांस को blood transmission लगा इसके बाद अभी अभी जुन ने कहा है मेरे ब्रदर और सिस्टर्स ये वीक पर प्रे कर रहे है यानि क्योंने खा रहे है उनका खून पी रहे है grandfather यानि कि August जो इस तरह से सब manage करते इसे जुन को problem है यह दि है कुछ ना कुछ तो change होना ही चाहिए August इसके लिए मानने नहीं वाले जुन कहती है कि अब मुझे इस family से दूर रहना चाहिए उसकी family है जिसकी वो care करती है actual में जुन का husband इस singular family का member नहीं है वो अपनी family के साथ कहीं दूर रहना चाहती है August कहते है कि हमारी family में इसे किसी को भी abandon नहीं करते है जुन मानने नहीं वाली तो उसे कहते है कि हम hundred harvest करेंगे इसके बाद तुम free हो जाना यहाबर harvest का मतलब यह है कि vampires के एक ceremony होती है इस ceremony के according वो सब powers draw करते है और powerful बन जाते है इस तरह से hundred years तक यह ceremony करेंगे तब ही जुन free होगी है जुन इसके लिए भी नहीं मानते आउगस्ट कहते है कि तुम सिर्फ एक harvest करना और तुमारी बड़ी बेटी को हमेशा के लिए मेरे पास छोड़ देना इसका मतलब है वो चांस को भी power देना चाते है जुन बहुत ही frustrated थी तो इसी वज़े से इस deal के लिए मान जाती है उसे जो freedom मिलेगा इसलिए उसे अपने खुद की बेटी देनी बड़ेगी पर इसके पास एक plan है वो फिर चांस को स्कूल से निकालती है और डारेकली grandpa के पास लेकर आती है चांस को यह सही नहीं लगता वो यहाँ नहीं रह सकती है वो कहती है मैं जो भी trouble करती थी इस तरह के trouble फिर से कभी भी नहीं करूंगे मुझे सिर्फ तुमारे साथ रहने दो जून के इंदिये ग्रैंड बा अवेस्ट बहुत ही स्मार्ट है तुम उसे कुछ चीज़े सीख सकती हो इसी तुम as a punishment मत समझो उन्होंने चांस को स्कूल से भी निकाल लिया है और अब उसे वो home school करेंगे ये सब चांस के मरजी के खिलाफ हो रहा था तो अगस्टो से समझाते है ये जो भी है ये तुमारे लिए बहुत important है अगर तुम चाहो तो कभी भी यहाँ से जा सकते हो पर तुम फिर family का कभी भी पार्ट नहीं बनोगे एक दिन चांस यहाँ से भाग रही थी और उसे उसके अंकल नोवेंबर ने रोक लिया उसके अंकल उसे कहते है अगर तुम शायद धूप में चली गए तुमारी skin burn होने लगेगे चांस को यह पता है पर जादा कुछ वो sun में नहीं रहती थी उसे इस बात का जादा seriousness नहीं था उसके अंकल उसे कहते है कि एक घंटा भी अगर तुम इस sun में रही तुमें इतने दगलीफ होगी कि लगेगा यह खुद खुशी कर लेनी चाहिए उसे समझाते हैं इस फैमिली में तुमें पावर और स्टेटस इस सब कुछ मिलेगा चांस को यह सब नहीं चाहिए था उसे डिजाइनिंग वेगरे यह सब चीज़े सीखनी थी उसके अंकल फिर उसे एंशन हिस्ट्री की बुक दिखाते हैं इस बूक में बहुत ही अजीब अजीब चीज़े थी जान स्लोली स्लोली सिंगलीर फैमिली के बारे में जानने लगजाती है वो अपने ग्रैंटपा अगस से बोछती है क्या हम है कुन अगस्ठ कहते हैं कि दुनिया में जो भी गलत है यसे हम सही करते हैं क्योंकि हमारे पास बहुत सारा टाइम है, एक्च्वल में वैंपास थाउजन्स ओफ येर्स तक जी सकते हैं, इसी वज़े से सेंटेंस था, हमारे पास कुछ गिफ्ट है जो किसी के पास भी नहीं, अब इसके बाद मुवी में एक साल बीच चुका है, फिर से हार्वेस्ट का दीन आ चुका है, यानि कि उनकी सेरेमोनिय, आज चांस किचन में आई, तो वहाँ की शेफ को देखकर डर गए, क्यों क्यों वहाँ नया था, वो चिलाई, तो उसके बास उसके मदर फादर आये, उन्हें देखकर वो सप्राइस थे, आज वो भी हार्वेस्ट के लिए आये हुए है, जैसे कि मूवी के फर्स्ट में हमने देखा था, कि चांस से कोई बात कर रहा है, ये लड़की चांस से कहती है, कि आज की रात का 5000 सालों से वेट हो रहा था, इसके बाद मूवी में, चांस ने जो शेफ देखा, इस कैरेटर की स्टोरिय हमें पता चलेगी, इसका नाम सीड्नी है, सीड्नी को रात में अजीब अजीब से सबने आते है, वो एक जगा पर एज़ शेफ काम करता है, उसका बॉस उसी जिसको भी मारने के लिए खहता है, उसके फूड में पॉईजन मिला अकर उसे मार डाल दाया, इसे एक आदमी के पास हो गया, वो फूड नहीं खा रहा था, तो अपने हतों से उसने उसे मार डाला, सीड्नी को एक आदद होती है, हमेशा एक फूड ट्रक के बास जाकर, वहाँ से वो कॉफी लेकर आता है, चार सालों से हर दिन वो यही जगा पर आकर कॉफी लेता है, इसके बाद हम देखते हैं, सीड्नी के बॉस के पास, सिंग्लेर फैमिली के लिए काम करने वाली गलेट के आई, इसका नाम है मिक्की, मिक्की सीड्नी के बॉस से कहे थी है, मुझे शेफ से कुछ काम है, शेफ को जिसे मारना है, उसके बारे में मिक्की उसे इनफ़्ॉर्मेशन भी नहीं दे थी, ये सीड्नी के बॉस को बहुत ही अजीब लगता है, तो इसी वज़े से इस काम के लिए वो मना कर रहा था अगले दिन Sydney फिर से कॉफी लेने के लिए गया वहाँ पर दो लड़किया काम करती है एक का नाम है में और दुसरी का नाम है Dakota Dakota को लगता है इस Sydney में को पसंद करता है वो उसे कहती है कि finally उसे डेट पर तुम पूछी लो ये बात सुनकर Sydney बहुत ही awkward हो गया जब वो फिर से अपने restaurant में आया तो वहाँ पर जून और उसके कुछ सातिधार है जून Sydney को अलग-अलग poison दिखाती है और Sydney उसे पहचान भी लेता है यानि कि वो अपने craft में बहुत ही माहिर है वो फिर उसे कहती है कि आज राद तुम्हें मेरे लिए काम करना है वो अब अपने फादर अगस्ट को मारने वाली है उनके खाने में poison मिलाने का काम वो Sydney को देते है Sydney का boss कहता है कि तुम्हें एक काम नहीं लेना चाहिए तबी June Sydney के boss पर ही एक चाकू लगा कर उसे एक काम करवाने के लिए मजबूर करती है इसके बाद Sydney के काम करने के लिए मान गया June उसे लेकर अपने फादर अगस्ट से मिलने के लिए आई अगस्ट इन्हें देखकर खुश था और वो Sydney से यहता है मुझे तुमसे कुछ बात करनी है वो कहता है लाइफ में आदमियों को कभी कभी honest और dishonest होना पड़ता है मुझे बता क्या तुम मुझे मारने के लिए आये हो Sydney confused हो कहा तो अगस्ट हसने लगता है वो कहता है कि मैं जोग कर रहा था जून का जो भी प्लान है इसके बारे मैं उसे पता है मीकी रेस्टॉर्ण में Sydney के बॉस पर नज़र रख रही थी Sydney के बॉस मीकी से बुच्चता है कि तुमें इसके बदले में क्या मिलने वाला है वो कहती है कि अगर जुन सक्सीर होगी तो मैं भी फैमिली का पार्ट बन जाओंगी सिड्नी का बॉस कहता है मुझे भी तुमारे ब्लैन में एड़ कर लो ये बात ही कर रहे थे तभी वहाँ नोवेंबर आ गया उन्हें नोवेंबर को मारने की कोशिश की और उसके साथ उसका बैक अप भी था नेक सिन में देखते हैं कीचन में सब लोग बात कर रहे थे यहाँ पर जुन और चांस और सिड्नी भी था सिड्नी कुक कर रहा था तो चांस उसकी ब्लेट से एक स्प्राउट उठाती है सिड्नी डर गया और उसे खाने के लिए मना कर देता है चांस मानने रही थी तो जुन भी उसे बहुत डाटती है एक्च्वल में यही स्प्राउट पॉईजन है इसके बाद अगस सिड्नी को एक रूम में लेकर के वावर उसे निव कपड़े थी है वो से कहते है आज तुम हमारी फैमिली के तरह ड्रेस अप करना किसी का ध्यान नहीं था तो चांस ने स्प्राउट खा ही लिया सिड्नी उसे बचाने के लिए मिल्क देता है चांस ने बहुत ही थोड़ा खाया था और मिल्क से यह पॉईजन डायलूट हो जाएगा रात में अगस्ट सिड्नी के पास आकर उसे मीट देकर जाता है कहता है यह बहुत ही हाई कॉलिटी मीट है डिनर कुक होने के बाद जून सिड्नी के पास आई सिड्नी कहता है अगस्ट को पॉईजन के बारे में पता है जून को ऐसा नहीं लगता Sydney पोछता है तुम उसे मारना क्यों चाहती हो June कहती है कि वो कोछ बिलिवस के साथ जीता है वो बिलिवस मुझे अच्छे नहीं लगते अब change का वक्त आ गया है इसके बाद पूरी family dinner के लिए बैठे August Sydney को बुलाता है कहता है first honor तुम करो तुमने ये dinner cook किया है तो respectfully वो उसे एक खाने के लिए देता है Sydney को ये जूपचाप खाना ही पड़ता है इसके बाद dinner table पर ये अपना ritual complete करते है इसे इन सब की power elevate होगी चांस इस dinner table पर नहीं थी Sydney उसके पास गया कहता है आज जो भी होगा ये बहुत ही dangerous है तुम यहाँ से भाग जाओ यहाँ से भागना impossible था तो Sydney कहता है कहीं जाकर तुम छुप जाओ ritual के बाद भी August ने अपनी plate में से कुछ भी नहीं खाया वो ये plate June को देता है कहता है मैंन course के लिए मैं अपनी भूग बचा कर अगना चाहता हूँ June ने एक खाने का pretend किया पर ये वो निगल नहीं पाई August का शक कन्फरम हो गया वो June से कहता है कि तुम अपनी सफाय में क्या कहना चाहती हो वो कहती है हम सब की हालत बहुत ही खराब है जिन लोगों का भी हम खोन पी थे ये कभी भी हेल्दी नहीं होते हम सही से हंड भी नहीं कर पाते उसे इस फैमिली की पूरी पावर जाईये थे इसलिए उसने ये किया था August कहता है कि मुझे पता था ये उसा ही कुछ करोगी पर तुमसे मैंने अल्रेडी बदला ले लिया है मैंने तुमारी बेटी के पास किसी को भीजा था यहाँ पर जिस बेटी की बात हो रही है ये जून की छोटी बेटी है वो बहुत ही डर जाती है पुछती है तुमने उसके साथ किया क्या अगस्ट कहता है अभी अभी तुमने जो खाया ये तुमारी बेटी का ही फ्लेश था जून को बहुत ही बड़ा शौक लगा पर तभी अगस्ट उसे मार डालता है उसके हस्बन को भी उन्होंने मार डाला इसके बाद ये सब मिलकर जून और उसके हस्बन को खा डालते है अगस्ट के लोगोंने सीडनी को ले जाकर बाद दिया वो जहाँ पर था वही भरम डेकोटा को भी देख सकते है सीडनी बुछता है तुम यहाँ क्यों हो डेकोटा कहती है उन लोगों को लगा तुम मुझे लाइक करते हो इसी वज़े से मुझे और मेरी फ्रेंड को उन्होंने किड्नाप कर लिया अब डेकोटा और सीडनी को उपर ले जाया जाता है अगस्ट सब से कहता है कि सीडनी बहुत ही लोयल है अपने कॉंट्रेक को कम्प्रीट करने के लिए उसने खुद पोईजन भी खा लिया था अगस्ट को लगता है कि सीडनी फैमिली का एक अच्छा पार्ट बन सकता है गहता है अब हम देखेंगे सीडनी की लोयल्टी कब तक टीकी रहेगी उसने फिर सीडनी की बोस को भी बुलवाया अगस्ट कहता है अगर तुमने अपने बोस को मार डाला तो मैं भी मैं अपने फैमिली में शामिल कर लूँगा सीडनी करने ने वाला था बोस कहता है इसने तुमारे यूज किया है जिन भी लोगों को तुम मारते थे इनका है कॉन्ट्रैक लेता था सब पैसे वो खुद ले लेता था सीडनी ये बात सुनकर डिस्टब हो गया तब उसके बोस ने उसे मारने की कोशिश की सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए सीडनी उसे मार डालता है अब ऑगस्ट इस गेम को चेंज करता है वो डकोटा से कहता है अगर तुमने चांस को मार डाला तो तुमें मैं छोड़ दूँगा चांस उन्हें कहीं मिल नहीं रही थी तो उसे ढूनने के लिए अपने एक असेसिन को उन्होंने भेजा चांस छुपकर दो नाइवस उसके आख में डाल देती है वो कुछ भी देख नहीं पाती पर फिर भी उसने चांस को पकड़ लिया घसिटे घसिटे वो ग्रैनपा के पास उसे लेकर आई ग्रैनपा चांस को भी एक प्रिपोजिशन देते है यह थैं अगर तुमने डेकोटा को मार डाला तुमें भी में फ्रीडम दे दूंगा चांस इस पर सोचने लग गए उसने नाइफ उठाई और डेकोटा को मारने लग गए इस फाइट में डेकोटा ने चांस को मार डाला अब मूवी के फर्स में जो कन्वरसिशन चांस किसी से कर रही थे या मरने के बात कर रही थी यह एक अलग दुनिया में जो उपर भी नहीं है और नीचे भी नहीं मिडल में गई फ्लोट कर रही है जिस लड़की से वो बात कर रही थी अब उसे पता चलता है कि उसकी सिस्टर है जो बड़ी हो चुकी है चांस पूछती है कि ये कैसे possible है उसके sister कहीती है vampires के लिए time में बहुत अलग चीज है चांस को अब यहाँ सब चीजे clear होती है चांस की sister उसे बताती है कि हम सब vampires है हजारों सालों से अगस्ट ही हम सब पर राज कर रहा है उसे मारने के लिए बहुत सारी कोशिश ही हुई है पर आज की राद इस सबसे ज़्यादा important है इसके बाद फिर से अगर Sydney से बुच्छता है क्या तुम अब हमारी family जॉइन करना चाहते हो Sydney इसके लिए हा कहता है वोगस्ट कहता है अब हमें तुम्हारी ज़रूत नहीं है तुमने bravery दिखाई तो तुमें जल्दी से हम मार डालेंगे पर Dakota और उसकी friend को वो तड़बा तड़बा कर मारने वाले है ये फिर इन सब को sacrifice की जगा पर लेकर आते है Sydney को ये मारने ही वाले थे तो भी Sydney countdown करना start करता है जब countdown खतम होता है तो सब लोग अचानक से मरने लग जाते है countdown खतम होते poison काम करने लग गया है actual में Sydney ने सब को poison कर दिया था इन सब मैंसे सिर्फ एक ही भामपैर बच्छती है जिसका नाम है April April सब की तरह cunning नहीं थी उसे power नहीं चाहिए थी वो Sydney से बोच्छती है तुमने सब को मारा कैसे Sydney कहता है कि मुझे पता था April June को मारने वाला है उसने actual में June को ही poison कर दिया था मारने के बाद सब लोगों ने June को टेस्ट किया इसी वज़े से ये सब poisoned हो गए थे सिर्फ April June से प्यार करती थी तो इसी वज़े से उसे खा नहीं सकती थी उसकी life बज़ गए April को एपावर नहीं चाहिए थी तो ये सब छोड़ कर वो चली जाती है अगस्ट बहुत ती रीच था तो उसके घर में बहुत सारी valuable चीज़े है ये सब चीज़े डेकोटा उठा कर लेकर जाती है इसके बाद हम देखते है डेकोटा की फ्रेंड और सिड्नी बात कर रहे थे उसे उसका नाम पुछती है सिड्नी जब अपना नाम बताता है तो वो कहती है मेरा एक छोटा प्रदर था उसका नाम भी सिड्नी था सिड्नी कहता है वो मैं ही हूँ जब वो छोटा था तो अपनी सिस्टर से जुदा हो गया था वो अपने फादर के साथ रहता था और फादर ने भी सुसाइड कर ली थी उसकी लाइफ बहुत इखटिया थी सब ट्रैजडी की वज़े से वो सिरियल किलर बन गया था फादर उसकी सिस्टर से वो मिल चुका है और उसे अपनी फैमिली मिल गए फिर से हम आफटर लाइफ में चांस और उसकी सिस्टर को देखते हैं उसकी सिस्टर कहती है कि मैंने उपर की दुनिया से एक डील की है सिर्णी के साथ जो भी हुआ वो बहुत अनफेर था उसके बहुत सारे साल बरबात हो गया मैंने उपर की दुनिया से डील करकर इस सब साल तुमें दे दिये हैं चांस कहती है कि ये लाइफ तुम्हें मिलनी चाहिए थी, मैं तो ये डीजर भी नहीं करती है, उसकी सिस्टर उसे बहुत ही प्यार करती थी, उसे एक गिफ्ट दे देती है, मूवी के लास सीन में चांस अब फिर से जिन्दा हो चुकी है, अब उसके फैमिली में सब लोग मर चुके है, जो जिन्दा है, वो एंड उसे पसंद करती है, तो उसे कोई भी प्रॉल्म ने आएगा, अब सब पावर उसे मिल चुकी है, और वैम्पाइस पर अब वो राज करेगी, इसके साथ है मूवी एंड हो जाती है, इस मूवी की वर्ल्ड विल्डिंग मुझे बहुत अच्छी लगिए, आपको भी अगर वीडियो अच्छा लगा, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, मैं बहुत सारी मूवी लेकर आद रहता हूँ, तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजे, बेल न अटुवेशन आइकोन दावाने मन भूलेएगा, फिर से मिलेंगे और एकने मूवी के साथ, तब तक लिए थांक्यू, आप अपने आपका ख्याल रखिया,